तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि stablecoin और unstablecoin में डिफरेंस क्या होता है और ये कॉइन किस तरह का कॉइन होता है। और साथ ही मैं आप लोगों को अपने इस video में समझाऊंगा कि आप लोग stablecoin और unstablecoin का इस्तेमाल करके ट्रेडिंग से कैसे अच्छा खासा पैसा जनरेट कर सकते हैं। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं और बताते हैं आप लोगों को कि आप लोग कैसे यहाँ से मतलब ट्रेडिंग के ज़रिए अच्छा खासा पैसा जनरेट कर सकते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा कि stablecoin और unstablecoin क्या होते हैं और इनके बीच डिफरेंस क्या होता है। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं, तो समझाते हैं आप लोगों को। यहाँ पे आप लोगों को स्क्रीन पे बहुत सारे कॉइन दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पे टॉप पे आपको बिट टोरेंट दिखाई दे रहा होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये बिट टोरेंट है, जिसका प्राइस अगर आप पोर्टफोलियो पे देखेंगे इसका या coinmarketcap पे जाकर के आप सर्च करके इसका प्राइस पोर्टफोलियो देखेंगे तो इसका प्राइस हमेशा घटते बढ़ते रहता है। कहने का मतलब कि ये एक unstablecoin है, सेम टू सेम Bitcoin के तरह, जिसका प्राइस 2009 में कुछ और था और आज कुछ और है। कहने का मतलब कि unstablecoin वो कॉइन होते हैं जिसका प्राइस हमेशा घटते ही बढ़ते रहता है। कहने का मतलब कि इसका प्राइस कुछ भी हो सकता है। और दूसरी ओर बात करते हैं stablecoin की, तो यहाँ पे आप बहुत सारे कॉइन भी देख सकते हैं जो बिट टोरेंट के अलावा भी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक टेथर है, उसके नीचे बाइनेंस यूएसडी है, उसके नीचे ये वाला और यूएसडी कॉइन है, ठीक है, यूएसडीसी कॉइन है। उसके बाद है, उसके नीचे है टीयूएसडी, जिसको ट्रू यूएसडी कॉइन कहा जाता है, ठीक है। ये भी stablecoin है। इसका प्राइस जब आप coinmarketcap पे जा कर के चेक करेंगे तो हमेशा एक डॉलर के ही आसपास दिखाई देगा, न उससे नीचे दिखाई देगा न उससे ज़्यादा। कहने का मतलब कि इसका प्राइस कभी भी दो डॉलर नहीं हो सकता है और न ही हाफ डॉलर होगा, तो वन डॉलर ही रहेगा। कहने का मतलब कि अगर इंडियन प्राइस में आप मैं आप लोगों को बताऊं तो इसका प्राइस तकरीबन तिहत्तर रुपये के आसपास रहेगा, जो कि अभी करेंट वैल्यू है एक डॉलर के बराबर। इसके नीचे और भी बहुत सारे कॉइन आप देख सकते हैं। उसके नीचे आप देख सकते हैं ट्रोन है यहाँ पे, ठीक है। उसके नीचे आप देख, देख सकते हैं कि जिलिका भी है। इन सारे कॉइन को अगर आप देखेंगे तो इन सारे कॉइन का जो प्राइस है वो Bitcoin के जैसा ही है। इसका प्राइस आज से एक साल पहले कुछ और था और आज कुछ और ही है।
कहने का मतलब कि आज से दस लगभग एक साल पहले जब लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था तो इसका प्राइस बहुत ही कम था और अब इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, क्योंकि लॉकडाउन लगने की वजह से काफ़ी लोगों ने cryptocurrency में अपना इन्वेस्टमेंट किया और इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा पंप कर चुका है। लेकिन अभी तक आप यूएसडीसी का प्राइस चेक करेंगे तो इसका प्राइस एक डॉलर के ही आसपास आपको दिखाई देगा, ना उससे नीचे दिखाई देगा ना उससे ज़्यादा। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि stablecoin और unstablecoin में डिफरेंस क्या है और किन कॉइन को stablecoin कहा जाता है और किन कॉइन को unstablecoin कहा जाता है। stablecoin के नाम से ही पता चल रहा है कि जिसका प्राइस स्टेबल होता है वो कॉइन, वैसा कॉइन stablecoin कहलाता है। और जिसका प्राइस फिक्स नहीं रहता है, यानी कि डिमांड के हिसाब से उसका प्राइस ऊपर नीचे होते रहता है, वैसा कॉइन unstablecoin कहलाते हैं, जिसमें कि इथेरियम, Bitcoin और डॉग कॉइन, इस तरह के बहुत सारे कॉइन आप देख सकते हैं जो कि unstablecoin है, जिसका प्राइस घटते बढ़ते रहता है हमेशा। और यूएसडीसी को देख सकते हैं और बाइनेंस यूएसडी को, टीयूएसडी को, टेथर को, इस तरह के जितने भी कॉइन हैं जो यूएसडीसी से यूएसडी से स्टार्ट होते हैं या तो ये यूएसडी पे ख़त्म होते हैं। और इसी में एक ठो और कॉइन है जिसका नाम है डाई, वो भी एक तरह के stablecoin ही है। इसका प्राइस हमेशा आपको एक डॉलर के आसपास ही दिखाई देगा। तो समझ में आ गया होगा कि stablecoin और unstablecoin क्या होता है, डिफरेंस क्या होता है इन दोनों के बीच में। अब बात करते हैं आप ट्रेडिंग में इसका प्रॉफिट कैसे यूज कर सकते हैं, आप एज अ प्रॉफिट इसको ट्रेडिंग में कैसे कर सकते हैं। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि हाल फिलहाल में इसका प्राइस काफ़ी नीचे गिर चुका है Bitcoin का, और साथ ही साथ जितने भी कॉइन हैं उन सारे कॉइन का प्राइस नीचे गिर चुका है। लेकिन एक कॉइन है जो stablecoin है, उसका प्राइस कभी नीचे नहीं गिरता, ना ही ऊपर बढ़ता है। तो इस समय में आप क्या कर सकते थे कि जब इसका प्राइस गिर रहा था तो उस समय सही टाइम पे अगर आपने बी यू एस डी में या फिर यू एस डी सी में, इन तरह के कॉइनों में अगर आपने कन्वर्ट करके exchange करके रख लिया होता तो आज इसका प्राइस काफ़ी नीचे आ चुका है, लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट नीचे गिर चुका है इसका प्राइस। आप यहाँ पे exchange करके वापस से उन कॉइन को अच्छा खासा मतलब ख़रीद सकते थे, और जब उसका प्राइस बढ़ जाता तो फिर से आप उसे exchange करके इन कॉइन में स्टोर कर लेते हैं। यानी कि जब प्राइस बढ़ जाता तो आप सेल कर देते हैं और सेल करके उसे या या फिर आप उसे exchange करके stablecoin में स्टोर कर लेते और जब unstablecoin का प्राइस नीचे गिरता तो आप वापस से stablecoin को सेल करके यानी कि exchange करके फिर से unstablecoin को ख़रीद लेते हैं। कहने का मतलब कि बाई और सेल करके आप यहाँ से अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं unstablecoin और stablecoin का इस्तेमाल करके। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। और भी बहुत इसका इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग प्रॉफिट जनरेट करने के लिए यहाँ से, जो कि है ट्रेडिंग ही। ट्रेडिंग से आप यहाँ से अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं इसी तरह से बाई और सेल करके। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये video समझ में आया होगा कि stablecoin और unstablecoin में डिफरेंस क्या है और आप लोग stablecoin और unstablecoin का इस्तेमाल करके किस तरह से यहाँ से प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं, अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। तो अगर ये video आप लोगों को समझ में आया होगा तो प्लीज़ मेरे इस video को लाइक कर दें और साथ ही साथ मेरे इस यूट्यूब चैनल को Subscribe कर लें अगर इस चैनल पर नए हैं तो, और bell icon प्रेस कर लें ताकि हर एक crypto से रिलेटेड जो भी video मैं डालूँ वो आपके पास सबसे पहले पहुँचे और उसे आप देख सकें। तो चलते हैं, न्यू video में मिलते हैं फिर से, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching my video.